चलिए अब आज के सारे इंपॉर्टेंट स्टॉक्स इन न्यूज। चतुर्मुदा साहब, सीडीएसएल प्लीज रेडी रखिएगा भाई, आज फिर से लार्ज ट्रेड्स होने, बड़े सौदे होने, ऐसा आवाज के सूत्र बता रहे हैं, जिसमें एक स्टॉक है सीडीएसएल। इसमें स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक का जो 7.18% स्टेक है वो पूरा हिस्सा आज शायद वो बेचने का मन बना रहे हैं। फ्लोर प्राइस है सोलह सौ बहत्तर रुपए। कल का क्लोज वाला स्टॉक हॉट बोर्ड दिखाई डायरेक्टर साहब, सोलह सौ बहत्तर का फ्लोर प्राइस चुना गया है। कल ये स्टॉक सत्रह सौ अट्ठासी पे बंद हुआ था, तो यहां से लेकर सोलह सौ बहत्तर के बीच में कहीं शायद लार्ज ट्रांजैक्शंस हो और फ्लोर प्राइस के हिसाब से साढ़े बारह सौ करोड़ रुपए का ये सौदा होने की तैयारी हो रही है। खैर, पिटा था कुछ दिन पहले से, रिकवरी के मोड में आया था और आज स्टैंडर्ड चार्टर्ड पूरा चंक बेच के जा रहा है। ये चतुर्मोदा साहब, सीडीएसएल है क्या आप लोग? सीडीएसएल, बीएसई, कैपिटल मार्केट्स का मूड मॉल को कैप्चर करने के लिए सब आप रख रहे हो क्या पोर्टफोलियो में? सीडीएसएल पे व्यू क्या है इस समय?
बिल्कुल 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 आशीष, स्टॉक दोनों ही हमारे पोर्टफोलियोज में है, सीडीएसएल भी है, बीएसई भी है, और हमें स्ट्रक्चरली इनके ट्रेंड्स काफी प्रॉमिसिंग लगते हैं। पर्टिकुलरली अगर से सीडीएसएल की बात करें जो करीब करीब 74% मार्केट शेयर रखता है इस पूरे डुओपोलिस्टिक इंडस्ट्री के अंदर में, और, और जिस तरह से इंक्रीमेंटल जो शेयर है वो ऑलमोस्ट 80% प्लस का सीडीएसएल का हमें देखने को मिल रहा है। और जिस तरह से फाइनेंशियलाइजेशन ऑफ सेविंग्स बढ़ रही है उसको देखते हुए हमें लगता है कि एक रिटेल इक्विटी होल्डिंग का ट्रेंड काफी बढ़ेगा और उसका की बेनिफिशियरी अगेन सीडीएसएल रहेगा। तो हमें लगता है कि ये, ये कंपनी काफी प्रॉमिसिंग है और अगर से इसके अंदर आज कोई भी गिरावट आती है इस ब्लॉक की वजह से तो मुझे लगता है वो एक बहुत ही बेहतरीन अपॉर्चुनिटी होगी इस स्टॉक के अंदर में पोजीशन लेने के लिए, क्योंकि लॉन्ग टर्म टेलविंड सेक्टर की बहुत ही प्रॉमिसिंग है, उसमें भी सीडीएसएल एक मोनोपोलिस्टिक प्ले के तौर पर खड़ा है। और हमें लगता है कि इसके अलावा भी इंश्योरेंस के अंदर में भी, जो इंश्योरेंस डिपॉजिटरी के बिजनेस के अंदर में भी सीडीएसएल का जो मार्केट शेयर है वो करीब करीब 7.2% का है और वहां पर पे भी इसका जो मार्केट शेयर है वो काफी स्ट्रांग है। और हमें लगता है कि जो इंश्योरेंस रिपोजिटरी का बिजनेस है वो खुद ही एक बहुत ही एक बहुत ही नेसेंट स्टेज पे है, जहां पर पे अभी सिर्फ 2% जो पॉलिसीज हैं उनके अंदर में डीमटेरियलाइजेशन हुआ है, तो यहाँ पर पे भी एक बड़ा पोटेंशियल डेवलप होगा। तो ऑल इन ऑल मैं समझता हूँ कोई भी डिप आ जाती है सीडीएसएल के अंदर में तो वो एक बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी होगी लॉन्ग पोजीशन बनाने के लिए। Again as a disclosure, stock हमारे पोर्टफोलियोज के अंदर में है।
तो दरअसल कोई गिरावट आ रही हो तो खरीदने का मन बनाइएगा। वैसे बीएसई हो, सीडीएसएल हो, वापस सबके रडार पे, तो शायद हाथों हाथ निकले ही। खैर देखते हैं कौन सी विंडो में किस भाव पर ट्रांजैक्ट होता है, किस तरह के इन्वेस्टर्स चेक इन करते हैं। लेकिन गिरावट में खरीदारी करने वाला स्टॉक है भाई साहब सीडीएसएल। देखते हैं आज अपफ्रंट इसलिए बता दिया क्योंकि आठ पैंतालीस वो विंडो खुल जाएगी। ऐसे ही एक और लार्ज ट्रेड होना है, वो एक hospital chain Aster DM health care. लगातार खबरें वो आती चली जा रही हैं और इसमें अब अपडेट ये है कि आज यहां पे भी एक बड़ा सौदा होगा।
ओलंपस यहां पे जिसके पास लास्ट शेयर होल्डिंग पैटर्न कहता है दिसंबर का, ओलंपस कैपिटल एशिया इन्वेस्टमेंट्स के नाम से इनके पास ऑलमोस्ट 19% स्टेक था और आज उसका आधा 9.8% हिस्सा बेचने की तैयारी हो रही है, ये सूत्र बता रहे हैं। देखते हैं स्क्रीन पे अगर ट्रेड हुआ तो कंफर्मेशन आ जाएगा। फ्लोर प्राइस तय करी गई है चार सौ रुपए की, स्टॉक है चार सौ सैंतीस पे कल का क्लोज, यानी कि यहां से लेकर up to eight, eight and half percent discount हो सकता है। और फ्लोर प्राइस पे ये कुल डील की मूल्यांकन 235 मिलियन डॉलर्स के आसपास होंगी। एक अपडेट और है, ये जो लास्ट ट्रांजैक्शन प्ले आउट हो जाएगा क्योंकि इसके बाद भी आधा चंक बचेगा ओलंपस के पास, 75 डेज का लॉकअप है, उसके बाद ही ये कर सकते हैं, यानी कि ढाई महीने। फिर भी ये शर्मिला, ये पसंद आता है क्या आपको? ये एक तरफा मूव्स दिए स्टॉक ने बहुत तगड़े। डॉक्टर साहब लंबा वाला चार्ट खोलोगे क्या? एक साल पांच साल वाला जो आपके पास है, एक तरफा मूव आया है बहुत गजब का, उसके बाद ऑफ लेट ठंडा पड़ रहा है और आज एक लास्ट ट्रांजैक्शन है। अगर वाकई कमजोरी आती है आप एंट्री करोगे या जाने दोगे? इससे बेहतर पीयर्स हैं।
और दोनों I mean it's a sort of a mixed view, क्योंकि मुझे लगता है कि जो फिलहाल मैंने कंपनी के बारे में पढ़ा है तो ऐसे लग रहा है कि दे आर ट्राइंग टू, यानी थोड़ा री लुक एट थिंग्स, क्योंकि जैसे थोड़े uh, महीने पहले खबर थी कि गल्फ बिजनेस से एग्जिट करने की बात है, uh, तो उससे मुझे लगता है कि uh, शायद फिर उनकी और भी एक खबर थी कि they are increasing their beds over the next couple of years, तो ये भी एक पॉजिटिव खबर थी। uh, लेकिन जो नतीजे आए, जो वैल्यूएशन है वो थोड़ा एक्सपेंसिव लगता है और इस तरह का एक बड़े इन्वेस्टर का एग्जिट लेना, you know it's quite a big chunk, अगर आप ऐसे देखें तो टेन परसेंट शेयर, तो वो भी एक बड़ा लॉट हो जाता है। तो मेरे हिसाब से थोड़ा रुकना चाहिए। It's not that I am negative on the stock, लेकिन मेरे हिसाब से थोड़ा इसमें रुके तो ज्यादा बेहतर होगा, तुरंत लेने की नहीं सोचूंगी मैं।
बिल्कुल ठीक। तो आज दबाव वबाव आ रहा हो तो ज्यादा जल्दी एंट्री करने का मन मत बनाइएगा, ये थोड़ा सा आज दिक्कत में देखते हैं कैसे प्ले आउट होता है। एस्टर डीएम हेल्थ केयर थोड़ा सा avoid for the time being. अब मैं इन दोनों से, इन दोनों में टेक्निकल इसलिए नहीं पूछ रहा हूं कि हमें कुछ नहीं पता, एकदम से एक इवेंट प्ले आउट होने वाला है, भाव कहां पे जाके खड़े होंगे, एक बार पता चल जाए उसके बाद टेक्निकल व्यूज भी कंटिन्यूस सेशन में ले लेंगे इन स्टॉक्स पे। अब तीसरा इंपॉर्टेंट स्टॉक ऐसे ही, ये तो दो लार्ज ट्रेड होने हैं जहां पे कुछ बड़े इन्वेस्टर्स चेकआउट करने की तैयारी कर रहे हैं। आज Angel One में कंपनी फंड रेजिंग करने की तैयारी कर रही है। सूत्र बता रहे हैं ये कल शाम को क्यूआईपी लॉन्च हो गया है, शायद 1500 करोड़ रुपए ये कंपनी जुटाती हुई नजर आएगी इस क्यूआईपी से।
इंडिकेटिव प्राइस जो आ रहा है दो हजार पाँच सौ पचपन रुपए का। क्यूआईपी लाइकली है कि मौजूदा भाव से कुछ डिस्काउंट, शायद अप टू सिक्स परसेंट या छह परसेंट के डिस्काउंट के आसपास मार्केट प्राइस से क्यूआईपी रेज, फंड रेज किए जाएं। भाई ये सब सूत्र के हवाले से खबरें हैं कि ये कंपनी इस पैसे का पंद्रह सौ करोड़ रुपए का इस्तेमाल एक्सचेंज मार्जिन और अपने बिजनेस के विस्तार एक्सपेंशन पे खर्च करेगी। अच्छा, कंफर्मेशन है ही है कि पैसा जुटा रहे हैं, क्योंकि कल शाम को ये अपडेट आ गया कि मंडे को बोर्ड मीट है एक अप्रैल को, जो क्यूआईपी है उसका इश्यू प्राइस तय करने के लिए। तो मोटा मोटी कंफर्मेशन आ ही गया है, ये फंड रेजिंग की तैयारी तैयारी। अभी कल परसों तो अपन चर्चा कर रहे थे, तगड़ी स्पॉन्सरशिप भी दी थी इन्होंने और अब पैसा जुटा रहे हैं। खैर हाँ हाँ।
पहले पहले जो बात हो रही थी ना आशीष, स्टॉक गिरा इसलिए था कि पहले बात हो रही थी कि वो जो क्यूआईपी का इस्तेमाल है वो एक्विजिशन के लिए होगा, तो उससे थोड़ा सा स्ट्रीट डरा हुआ था।
ओके,
अब जो सोर्सेज बता रहे हैं कि वो मार्जिन के लिए है, उस चीज़ के लिए, तो वो मेरे ख्याल से स्ट्रीट उसको नेगेटिवली नहीं लेगा, कंफर्ट लेगा उससे स्ट्रीट।
कंफर्ट लेगी स्ट्रीट।
और ये कंपनी है जिसने एक बहुत शानदार ट्रांजिशन किया है, ठीक है ना, हमने बार बार इसकी बात की है, आ, और मेरे ख्याल से इसको स्ट्रीट पॉजिटिवली लेगा। आ, देखते हैं। ऑब्वियसली एक बार क्यूआईपी आता है तो थोड़ा सा स्टॉक कुछ टाइम के लिए स्ट्रगल करता है, बड़ी रैली उसके बाद जब वो प्रीवियस उसके लेवल को क्रॉस करता है तभी आती है, लेकिन मुझे लग रहा है कि इसमें क्यूआईपी इन्वेस्टर का पैसा बनेगा, ये मेरा व्यू है।
हाँ, जो पैसा झोंक रहा होगा डिस्काउंट पे उसका पैसा बन रहा होगा। लेकिन मानस, ये आपने तो घाट घाट का पानी पिया है, आपने एमके भी थे, आप मोतीलाल में थे, एंजल में नहीं गए क्या?
नहीं, मेरा फ- जो फर्स्ट एम्प्लॉयर था वो एंजल ब्रोकिंग था।
लो, अच्छा कहां नहीं गए ये पूछना पड़ेगा मानस से अब।
मैंने डेरिवेटिव एनालिस्ट किया। नहीं नहीं, मैंने अपने पूरे करियर में तीन कंपनी में ही काम किया, angel broking, MK and Motilal Oswal. तो मेरा फर्स्ट जो कंपनी थी वो एंजल ब्रोकिंग ही थी।
<laughs> अच्छा, जो आपकी फर्स्ट कंपनी है इसमें अनबायस्ड व्यू क्या बनता है? सिर्फ चार्ट्स को देखकर, वॉल्यूम प्राइस एक्शन को देखकर गिरावट में खरीदने वाला स्टॉक है कि नहीं है इस समय?
देखिए, एक पॉजिटिव चीज है कि पिछले करीब अगर आप 10 सेशन देखेंगे तो ये 200 डे मूविंग एवरेज के आसपास एक बॉटम बनाने की कोशिश कर रहा है। तो अगर किसी के पास लॉन्ग पोजीशन है तो वो 2400 के स्टॉप लॉस से आप बिल्कुल पोजीशन में बने रहिए। हालांकि फ्रेश खरीदारी अभी नहीं करनी है, या तो ब्रेकआउट पे करिए, 2850 के ऊपर निकले तब आपको angel One में खरीदारी करनी है, क्योंकि उस अगर 2850 के ऊपर निकलेगा तो उसका मतलब है कि बॉटम बन गया है और उसके बाद जो रैली देखने को मिलेगी वो कम से कम 3600 रुपए तक देखने को मिल सकती है। इसलिए अपनी एग्जिस्टिंग पोजीशन में 2400 के स्टॉप लॉस से बने रहिए, खरीदारी 2850 के ऊपर करेंगे।
ओके, एग्जिस्टिंग पोजीशन में स्टॉप लॉस के साथ खड़े रहे और फ्रेश एंट्री के लिए इंतजार करिए। कंडीशनल बाय यहां पे अट्ठाईस पचास के ऊपर की ट्रेजेक्टरी पर चलना शुरू हो तो फिर स्ट्रेंथ का कंफर्मेशन आएगा, तब Angel One में खरीदारी करनी है। ये हो गया भाई इस स्टॉक पे व्यू। अब लेकर आता हूं कुछ और इंटरेस्टिंग अपडेट्स।
स्टॉक स्पेसिफिक जहां पे या तो प्रमोटर्स या इन्वेस्टर्स के अपडेट्स आए। मैनकाइंड फार्मा, परसों शाम की आवाज एक्सक्लूसिव, कल स्क्रीन पर ट्रेड प्ले आउट हुआ और शाम को कंफर्मेशन आ गया, जो आवाज ने कहा था वही हुआ। बेज लिमिटेड ने एक करोड़ सोलह लाख शेयर्स कल बेच दिए। ये एक करोड़ सोलह लाख एग्जैक्टली दो हाफ हाफ ट्रांजैक्शंस में हुए थे, एक दो हजार एक सौ बीस रुपए पे, एक दो हजार एक सौ चौबीस रुपए पे। चौबीस सौ पच्चीस सौ करोड़ रुपए का ये ट्रांजैक्शन हुआ। पर बायर्स के नाम जैसे टीसीएस के टाइम पे अपडेट नहीं हुए थे, वैसे इसके भी अपडेटेड नहीं है। किसने खरीदा पता नहीं, पर ये बढ़िया हाथों हाथ लिया गया। इसका मतलब क्योंकि दिन के लोज से बढ़िया दिन के हाइस पे बंद हुआ। कंटिन्यूस सेशन में ट्रेड प्ले आउट हो गया था। श्रीराम फाइनेंस दूसरा है। जीआईसी जो है उसके दो आर्म्स हैं, गवर्नमेंट ऑफ सिंगापुर और मॉनेटरी अथॉरिटी ऑफ सिंगापुर। तो दोनों, दोनों के पास ऑलरेडी श्रीराम फाइनेंस का स्टेक है। गवर्नमेंट ऑफ सिंगापुर के पास 6.04% और मॉनेटरी अथॉरिटी ऑफ सिंगापुर के पास 1.01, यानी कि दोनों मिला के 7.05% हिस्सा है। कल अपडेट आया कि दोनों ने और खुले बाजार से स्टेक खरीद लिया है। गवर्नमेंट ऑफ सिंगापुर ने एक लाख सतहत्तर हजार शेयर्स और मॉनेटरी अथॉरिटी ऑफ सिंगापुर ने सैंतालीस हजार छह सौ चौपन शेयर्स, यानी कि सवा दो लाख शेयर्स दोनों ने मिलकर खरीदे और खुले बाजार से एक्वायर करे। शायद ये एक चीज रोकेगा, श्रीराम फाइनेंस को रोकेगा यहीं पे। श्रीराम फाइनेंस में एक और अपडेट है, इसको वैसे भी रीड करिए कि निफ्टी का इंक्लूजन है, टी प्लस वन के लिहाज से कल माल लिया होगा। आज आखिरी दिन है यूपीएल का निफ्टी 50 में। कल निफ्टी 50 में यूपीएल की जगह श्रीराम फाइनेंस आपको नजर आएगा। तो कल इफेक्टिव डेट थी, आज वो लास्ट दिन है इनका। तो इस, इस लिहाज से भी श्रीराम फाइनेंस और यूपीएल दोनों रेडार पे रहेंगे। और तीसरा स्टॉक जहां पे एक बाइंग एक्शन हुआ है वो स्नोमैन लॉजिस्टिक्स। प्रमोटर्स फिर खरीदारी कर रहे हैं। कल गेटवे डिस्ट्री पार्क्स ने पौने चार लाख शेयर्स खुले बाजार से खरीदे स्नोमैन लॉजिस्टिक्स के। कल ही वो ट्रांजैक्शन हुआ और कल वो फिर स्टॉक तेजी दिखा रहा था। अब आइए पहले श्रीराम फाइनेंस पे। बहेती साहब, श्रीराम फाइनेंस प्लीज देखिएगा। कल सेकेंड हाफ में मूव, खरीदारी होती हुई और कल से निफ्टी 50 का हिस्सा बनेगा। कैसा प्लेस लग रहा है इस बीच आपको ये स्टॉक?
आशीष जी, चार्ट स्ट्रक्चर काफी अच्छा बना हुआ है। जिस हिसाब से स्टॉक ने ट्वेंटी डेमा के ऊपर क्लोज दिया है वो, अ, काफी, अ, अच्छा स्टॉक, अ, का मूव था। और जिस हिसाब से सेटअप बना हुआ है, हमें लग रहा है कि वेल प्लेस्ड है 2450 तक के लेवल दिखाने के लिए। तो खरीदारी की सलाह है। आज कोई भी डिप आती है तो उसमें भी पोजीशन बनाई जा सकती है। जो स्टॉप लॉस इसमें मेंटेन करना हो 2330 का एक एसएल मेंटेन करें।
ओके, यूपीएल का होना है भाई साहब कल एग्जिट, आखिरी दिन, रैंक अंडर परफॉर्मर। सावंत साहब चार्ट खोलिएगा। अच्छा, पिटा पिटने के बाद एक कंसोलिडेशन का दौर है। अब आमतौर पर इस कंसोलिडेशन में देखना चाहिए वॉल्यूम्स वॉल्यूम्स पिकअप हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं, तो लगे कोई एक्यूमुलेट कर रहा है।
ऐसा तो कोई मीनिंगफुल वॉल्यूम एक्यूमुलेशन तो हुआ नहीं, लेकिन आप कैसे देख रहे हो, बुरा वक्त पीछे चला गया एटलीस्ट इस बात का कंफर्मेशन है या नहीं है?
तो यहाँ पे आशीष जी जो चीज आपने कही बिल्कुल वही एक चीज नजर आ रही है कि यहाँ पे वॉल्यूम परसों बहुत अच्छे पिकअप हुए थे, मतलब शुक्रवार के दिन। तो मुझे लग रहा है ये स्टॉक अभी आप शॉर्टिंग फिलहाल अवॉइड कीजिए पहली बात, क्योंकि इस पे कंटिन्यूस शॉर्ट्स बनी रहे थे। अब एक बेस फॉर्मेशन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, 465 की क्लोजिंग है। ये स्टॉक अगर 475 के ऊपर क्लोज हो, 475 के ऊपर, तो मुझे लग रहा है कि इसमें एक ट्रेंड चेंज के आसार या कम से कम एक पुल बैक हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो 475 के ऊपर क्लोज होने पे नेक्स्ट डे आप खरीदारी कर सकते हो, शुरुआत कर सकते हो पोजीशन बनाने के लिए। स्टॉप लॉस रखेंगे 460 पे, 460, और आपका पहला टारगेट होगा 500 का, फिर उसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे। बट फिलहाल आपके रडार पे ये स्टॉक 475 के ऊपर क्लोजिंग के लिए होना चाहिए।
रडार पर रखें यूपीएल का काउंट। रैंक अंडर परफॉर्मर्स को आमतौर पे निफ्टी 50 के बाहर करा जाता है, तो ऑलरेडी पिटे हुए स्टॉक होते हैं। और मैंने बहुत बार नोटिस करा है जब ये उस इंडेक्स के बाहर आते हैं वापस मूड माहौल सुधरता है इन स्टॉक्स का। देखते हैं यूपीएल के दिन बदलते नहीं बदलते हैं, लेकिन रडार पे रखना है कंसोलिडेशन और कुछ वॉल्यूम एक्शन पिकअप हो रहा है स्टॉक में। स्नोमैन लॉजिस्टिक्स, सतपुते साहब ये प्लीज आप देखिएगा, कैश का स्टॉक है। इससे पहले जब प्रमोटर गेटवे डिस्ट्रीपार्क ने माल खरीदा था तो ये स्टॉक गजब का री-रेट हुआ। थोड़ा सा लंबा चार्ट खोलिए डायरेक्टर साहब। उसके बाद जब मिड कैप्स में करेक्शन आया, स्मॉल कैप में करेक्शन आया, उस फेज में ये भी करेक्ट हुआ और अब वापस इंस्टेंसेस प्रमोटर्स लो लेवल पे एक्यूमुलेट कर रहे हैं। प्रमोटर इस केस में इसके गेटवे डिस्ट्रीपार्क दूसरी लिस्टेड कंपनी। कैसा लग रहा है चार्ट्स पे प्लेस्ड ये स्टॉक? तेजी वापस दिखा पाएगा, प्रीवियस हाइस की तरफ बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा?
आशीष जी देखिए, अगर आप इसका चार्ट देखें तो कल इसमें एक प्राइस एंड वॉल्यूम ब्रेकआउट देखा गया। इसका एक सप्लाई पॉइंट था करीबन 68 70 और 71 के आसपास का इसका क्लोज है। तो मुझे लगता है कल का जिस तरह से ब्रेकआउट पैन आउट हो रहा है, इसका जो इमीडिएट टारगेट होना चाहिए वो रहेगा 78 का। So it's a buy above 68 70, your stop loss should be at 67। Chart तो बढ़िया है, मुझे लगता है यहाँ पे स्विंग ट्रेड मिलेगा।
चार्ट बढ़िया है, स्विंग ट्रेड मिलने की पॉसिबिलिटी और बहुत सारी इंटरेस्टिंग न्यूज है। सनोफी इंडिया स्क्रीन पर आएगा आपके ये काउंटर। सनोफी इंडिया के साथ साथ सिप्ला दोनों रखिएगा रडार पे। दरअसल सनोफी और सिप्ला के बीच में एक एक्सक्लूसिव डिस्ट्रीब्यूशन पैक्ट हुआ है, पार्टनरशिप हुई है। सनोफी इंडिया के जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम यानी कि सीएनएस की प्रोडक्ट रेंज है उसको डिस्ट्रीब्यूट और उसे प्रमोट करने का काम सिप्ला करेगी, यानी कि मैन्युफैक्चरिंग सनोफी के पास होगी और सिप्ला अपने वाइड रेंजिंग और डिस्ट्रीब्यूशन आर्म्स जो हैं और ये सब जो है उनके थ्रू मार्केट करेगी इन प्रोडक्ट को। दोनों के लिए विन विन है, तो इसलिए मैंने कहा दोनों रडार पर रखिएगा। फिर लेकर आइए नोसिल स्क्रीन्स पे। कल बोर्ड मीट में केपेक्स को हरी झंडी दी गई है, अप टू 250 करोड़ रुपए का केपेक्स।
ये कंपनी दहेज में अपना रबर केमिकल्स का जो धंधा है उसमें कैपेसिटीज बढ़ाने के मन बना रही है। एक लाख पंद्रह हजार एमटीए की कैपेसिटी है रबर केमिकल्स की, 20% और उस कैपेसिटी को ऑगमेंट कर रहे हैं। फिलहाल करंट क्षमता जो है वो 65% यूटिलाइजेशन पे काम कर रही है। फिर एक एलआईसी रडार पर रखिएगा, इसको goods and service tax GST का कम्युनिकेशन आया, डिमांड ऑर्डर आया आसान शब्दों में झारखंड राज्य से। डिमांड तगड़ी है 2018-19 और 19-20, ये दो फाइनेंशियल ईयर्स के लिए जीएसटी की डिमांड है 161 करोड़ की। इंटरेस्ट इसमें एज एप्लीकेबल लगेगा और पेनल्टी 16 लाख की। तो कुल मिलाकर ये तो सुनने में पौने दो सौ करोड़ रुपए के आसपास का मामला हो गया। अब इंटरेस्ट जो भी लगे एलआईसी को रडार पर रखेंगे। अगर प्रोवाइड फॉर करना है तो इस क्वार्टर के प्रॉफिट्स में डेंट देखने को मिलेगा, नहीं तो कंटेस्ट तो बट ऑब्वियस कर ही रहोगे। द्वारिकेश शुगर जो बायबैक आना था वो आज से खुलेगा, ध्यान रखिएगा। 3 अप्रैल को बंद होगा। टेंडर रूट के जरिए है, 105 रुपए पे बायबैक कर रही है कंपनी, पर मोटा मोटी 30 लाख शेयर्स का बायबैक, यानी कि कुल आउटस्टैंडिंग इक्विटी का केवल 1.5% ही बायबैक होना है। तो रिकॉर्ड डेट के दिन था, बायबैक के पर्पज से लिया हुआ था, आज टेंडर करने का दिन। एवेन्यू सुपरमार्ट पिछले कई दिनों से आए दिन रोज ही अपडेट आ रहे हैं, और कल तो खैर 3 नए स्टोर्स के अपडेट हैं, 2 तेलंगाना में, एक सूरत में, और कह रहे हैं कुल स्टोर्स की संख्या बढ़ के 357 हो गई है। गजब तेजी में स्टॉक है, इस पे इन सब पे बातचीत करूंगा। वॉकहार्ट जो क्यूआईपी आया था उसका प्राइस डिटरमिन कर लिया गया है। कुल मिलाकर 92 लाख 85,000 शेयर्स 517 रुपए पे दिए जाएंगे। 531 पे ये स्टॉक कल की क्लोज थी। प्रताप स्नैक्स जम्मू एंड कश्मीर में एक नया कमर्शियल यूनिट का प्रोडक्शन शुरुआत हो गई, कमेंसमेंट का अपडेट आया है। 10,000 एमटी पर एनम की टोटल क्षमता है। नमकीन, फ्राइड पेलेट्स और ये सब बनाने का काम वहां पे करेंगे। लार्सन एंड टूब्रो, कल वो फंड रेजिंग की बोर्ड मीट थी, 7,500 करोड़ रुपए फंड रेजिंग को, पर ये लॉन्ग टर्म बोरोइंग के थ्रू फंड रेजिंग को मंजूरी है, तो ज्यादा स्टॉक इंपैक्टिंग है नहीं। स्टॉक इंपैक्टिंग ये इंपॉर्टेंट है कि चतुर्मोता साहब का ये पोजिशनल बढ़िया सा ट्रेड है। यूफ्लेक्स ये फिर दिक्कत में है। इनके अर्सवाइल डायरेक्टर साहब थे, इनकी होली ओन सब्सिडरी के यूफ्लेक्स यूरोप के प्रदीप श्रीवास्तव, उन्होंने कुछ फ्रॉड कमिट करा है। अब उसके कितना बड़ा ये सब डिटेलिंग डिटेलिंग अभी छानबीन चल रही है। कुछ बोर्ड मीट शेड्यूल है आज, उसमें दो इंपॉर्टेंट हैं वो बता देता हूं। पीसीबीएल फंड रेजिंग करना चाहता है और वो फंड रेजिंग सिक्योरिटीज इश्यूएंस के जरिए, तो स्टॉक इंपैक्टिंग है। कर्नाटका बैंक जो क्यूआईपी आया था उसका इशू प्राइस आज तय करने का दिन। एवेन्यू सुपरमार्ट बयती साहब चार्ट्स पे कैसा प्लेस, बहुत बढ़िया मूव्स आ रहे हैं स्टॉक में, और दमखम है क्या?
आशीष जी सॉरी, इसमें मेरी पोजीशन है तो मैं इस पे वो कंप्लायंस विंडो में है तो मैं बोल नहीं पाऊंगा।
हम्म, कहती साहब की चार उंगलियां घी में चल रही हैं, मतलब कल भी चार साढ़े चार परसेंट ऊपर था। मानस आप ही देख दीजिए एवेन्यू सुपरमार्ट।
जी तो देखिए यहाँ पर जो ट्रेंड है वो बहुत ही पॉजिटिव है और पिछले स्पेशली पिछले चार दिनों में जिस तरह के वॉल्यूम डेवलप हुए हैं, जिस तरह का प्राइस ब्रेकआउट देखने को मिला है, आई थिंक ये रैली यहाँ नहीं थमेगी। कम से कम अगर हम ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव की बात करें तो 4850 तक के भाव देखने को मिल सकते हैं। तो करंट लेवल से भी चार सौ रुपए की तेजी देखने को मिल सकती है। लॉन्ग पोजीशन बनाई हुई है तो फोर्टी टू नाइनटी नाइनटी के नीचे, बयालीस सौ नब्बे के नीचे आपको स्टॉप लॉस लगाना है और फोर्टी एट फिफ्टी के टारगेट सेट करने हैं।
गाबा सर, एलआईसी कैसा प्लेस्ड है चार्ट्स पे? ये डिमांड नोटिस करीब पौने दो सौ करोड़ रुपए प्लस का होना चाहिए, पर कंटेस्ट होगा। कल भी स्टॉक सबड्यूड सा ट्रेड ही कर रहा था।
सबड्यूड है, एक अपमूव मिला था चार दिन से एलआईसी में, लेकिन वहां पर रेसिस्टेंस है 900 के करीब और वहीं से लौटा है। तो मुझे लगता है जब तक वो 920 पार नहीं करता तब तक तो मेरे ख्याल से एलआईसी वीक है। हो सकता है और लोअर लेवल देखने को मिल सकते हैं, लेकिन स्ट्रेंथ नजर नहीं आ रही एलआईसी की।
हम्म, और एक सनोफी इंडिया, अब सनोफी इंडिया हो या सिप्ला जैसे रीड थ्रू करना हो, सतपति साहब प्लीज देखिएगा। सनोफी इंडिया कल अच्छे मूव्स दिखा रहा था, पैक्ट का बड़ा बेनिफिशियरी ये होगा, पर जो मार्केट कर रहा है, डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है, वो भी सिप्ला भी बेनिफिशियरी होना चाहिए। दोनों के लिए खबर अच्छी है। चार्ट्स पे कोई ट्रेड किसी दोनों में से नजर आता है क्या?
आशीष जी देखिए, सनोफी एक कॉन्ट्रा ट्रेड होगा मेरे हिसाब से। ये जो करेक्शन है 7,500 7,600 के आसपास एब्सॉर्ब हो रही है, यानी यहाँ पे एक्यूमुलेशन हो रहा है, सामने जो मूव मिलना चाहिए वो करीबन 8,000 का होगा। तो सनोफी डेफिनेटली ये बाय साइड का ट्रेड होगा, अगर डिप मिले तो और बेहतर, स्टॉप लॉस होगा 7,500 का।
चलिए, एक interesting leg of stocks news बचा है। कल एचडीएफसी म्यूचुअल फंड ने बहुत सारे अपडेट शेयर करे अपनी पोजीशनिंग को लेकर। पहला था भारत डायनेमिक्स, इन्होंने लास्ट अपडेट दिया था, मतलब अपनी वेरियस स्कीम्स में कुल होल्डिंग कितनी है इसका अपडेट्स आए थे। नवंबर में आए थे, तब 5.05% स्टेक भारत डायनेमिक्स में एचडीएफसी एमएफ का था। और अब कल जो अपडेट आया है, ये स्टेक खड़ा है 3.02% पे, यानी कि इन पिछले कुछ महीनों में 2% हिस्सेदारी बेच दी गई है इस कंपनी में। बहुत अच्छे मूव्स भारत डायनेमिक्स में आए थे, कंसोलिडेट कर रहा था और फंड ने यहां पे प्रॉफिट टेकिंग कर ली। ऐसे ही consumer, sorry, Crompton Greaves consumer electricals, HDFC MF का अपडेट यहां पे कहता है, पिछला अपडेट इन्होंने दिया था फरवरी में, इसी पिछले महीने 7.11% स्टेक था, और अब कल का अपडेट है कि 9.46% हो गया है, यानी कि मोटा मोटी एक महीने में 2.35% हिस्सा बढ़ा दिया एचडीएफसी एमएफ की तमाम स्कीम्स में। और एक और अपडेट आया प्रीमियर एक्सप्लोजिव्स का। एचडीएफसी एमएफ कह रहे हैं लास्ट अपडेट हमने दिया था आपको अक्टूबर में, तब था हमारा हिस्सा 7.18%, और कल 9.2 परसेंट का अपडेट आया, यानी कि इस दौरान दो परसेंट स्टेक यहाँ पे बढ़ गया। बड़ा क्रॉम्पटन में, बड़ा प्रीमियर एक्सप्लोजिव में, घटा भारत डायनामिक्स में। यह कहानी क्रॉम्पटन ग्रीव्स कंज्यूमर इलेक्ट्रिकल्स। चतुर्मुदा साहब, रेडार पे है क्या ये स्टॉक?
नहीं आशीष जी, हमें हमने इसको पहले भी कई बार ट्रैक किया और हमारे जो पैरामीटर है जिसको हम एफटीपीएम अप्रोच कहते हैं, जहाँ फंडामेंटल्स टेक्निकल्स दोनों का एक कॉम्बिनेशन करते हैं, वहाँ पर पे कब इस स्टॉक में अभी तक के जो सिग्नल्स हमें चाहिए वो नहीं मिले हैं और इनफैक्ट स्टॉक कंटिन्यूसली 52 वीक लो के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो डेफिनेटली एक अच्छे सपोर्ट के आसपास है, बट स्ट्रेंथ अभी कहीं ना कहीं मिसिंग है। इनफैक्ट ये जो पूरा स्पेस है इसमें हमें लगता है कि डिक्सन जैसे स्टॉक हमें काफी ज्यादा पसंद है, जहाँ पर पे टेलविंड सेक्टर की काफी स्ट्रांग होगी। आप देख रहे हैं किस तरह से मैन्युफैक्चरिंग मोबाइल के अंदर में डिक्सन ने एक जबरदस्त अपनी बढ़त बढ़ाए रखा है, तो ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट के लिहाज से अगर से हम देखें तो डिक्सन, अंबर, ये स्टॉक्स जो है वो काफी प्रॉमिसिंग लगते हैं।
देख लाइए भाई हाउस व्यूज प्लीज डायरेक्टर साहब, वो स्टिंग प्ले आउट करिएगा। आज दो इंटरेस्टिंग रिपोर्ट्स हैं जिस पे बातचीत करना जरूरी है। पहला रखिए रडार पे रिलायंस इंडस्ट्रीज, वो डिस्क्लेमर भी रख दीजिएगा स्क्रीन पे, लेकिन गोल्डमैन सैक्स की रिपोर्ट, बाई की सलाह बरकरार, लक्ष्य बढ़ा दिया है 2884 से बढ़ाकर चौंतीस सौ रुपए का लक्ष्य। कह रहे हैं केपेक्स का दौर पूरा होने के संकेत आ रहे हैं। एफ वाई ट्वेंटी फोर से एफ वाई ट्वेंटी सेवन के दौरान अब सालाना EBITDA सत्रह परसेंट की ग्रोथ दिखाता हुआ उस दर से बढ़ता हुआ नजर आएगा, इसीलिए बुलिश होते हुए रिलायंस इंडस्ट्रीज पे टारगेट बढ़ा दिए। एबीबी इंडिया जिसकी चर्चा हुई थी, यूबीएस बुलिश 40 परसेंट लक्ष्य बढ़ाया है, 7550 के टारगेट्स रखे हैं। इलेक्ट्रिफिकेशन से ग्रोथ आनी है, मार्जिन्स बढ़ने की उम्मीद है, आ, जो प्रोडक्ट्स हैं उसका विस्तार कर रही है कंपनी, उन सब का फायदा इसको होना है और इसीलिए वो अपने मुनाफे के अनुमान जो है F Y twenty four twenty five के 12 से 14 परसेंट बढ़ा रहे हैं और फलस्वरूप लक्ष्य इस तरह का एग्रेसिव सामने आता हुआ। रखिए दोनों काउंटर्स को रडार पे, आरआईएल और डिस्क्लेमर के साथ कि इस चैनल का स्वामित्व व प्रबंधन रिलायंस इंडस्ट्रीज के पास है। किसी इंडिपेंडेंट फाइनेंशियल एडवाइजर से प्लीज कंसल्ट करिएगा। ट्रांजिशन का समय, मुनाफे की तैयारी पूरी, अब दस्तक देंगे हम पहला सौदा में।